नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी four tucks blouse cutting and stitching. तो सबसे पहले हम कपड़े को देखेंगे किस तरीके का ये कपड़ा है। देखिए यहाँ पे कपड़ा है ना, वो ऐसा है धारीदार। तो अगर आप चाहें तो इसमें इस तरीके से भी निकाल सकती हैं, दोनों आगे पीछे के पल्ला। अगर आप चाहें तो इसको लंबाई में भी कट कर सकती हैं। तो देखिए जैसा ये कपड़ा है उसके हिसाब से इसे हमें लंबाई में काटना चाहिए, क्योंकि ये जो डिजाइन बनी हुई है ना उसको देख के हमें काटना चाहिए। तो इस तरीके से लंबाई में है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे तुरपाई के लिए कपड़ा लेंगे सिलाई के लिए। तो यहाँ पे हमने डेढ़ इंच ले लिया कपड़ा। उसके बाद हम इसकी लंबाई लेंगे। तो जैसे हम ब्लाउज की लंबाई पंद्रह इंच की रख रहे हैं तो ये हमारी लंबाई हो गई पंद्रह इंच। अब यहाँ पे हम शोल्डर लेंगे। तो देखिए जैसे हम डीप गला बना रहे हैं तो साढ़े पाँच इंच लेंगे हम शोल्डर। अब देखिए जैसे हमारी चेस्ट सैंतीस इंच है हमारी चेस्ट, यहाँ पे ये सैंतीस इंच है ना, तो एक पल्लर हमारा इस तरीके से आगे और पीछे का आएगा। तो यहाँ पे साढ़े अठारह इंच आ रहा है। तो साढ़े अठारह इंच का हम इस तरीके से आधा करेंगे ऐसे। तो यहाँ पे हम इंची टेप को ऐसे रखेंगे तो यहाँ पे आएगा सवा नौ इंच। ये हो गया हमारा फिटिंग का। अब उसके बाद हमें अरुमल लेनी है, वो हमें छः इंच की लेनी है और यहाँ पे हम चौकुटा निशान बना देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे लेंगे डेढ़ इंच सिलाई के लिए, आधा इंच की दूरी रखेंगे ऐसे, और दो इंच की हमें यहाँ पे चौड़ाई लेनी है गले की। गले की लंबाई हम यहाँ पे रखेंगे दस इंच और फिर यहाँ पे गोलाई, ये पीछे का हो गया। अब देखिए पीछे की हम प्लेट डालेंगे ना, वो इस तरीके से डालेंगे यहाँ पे ऐसे। सबसे पहले हमें यहाँ पे गले का कटिंग करना है। मैं हमेशा गुंजाइश ज़्यादा ही लेती हूँ, तो आप भी थोड़ा ज़्यादा ही कपड़ा ले, आप लोग भी गुंजाइश ज़्यादा लिया करें। डेढ़ इंच की गुंजाइश होनी चाहिए हमारी यहाँ पे, तो उससे क्या है कि हम उसको ढीला भी कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमें डेढ़ इंच ज़्यादा चाहिए लंबाई में, क्योंकि आगे का पल्लर है। तो मैं हमेशा आपको बोलती हूँ आगे का पल्लर लंबाई में ज़्यादा लेना है आपको। तो यहाँ पे हम गले की लंबाई लेंगे, वो लेंगे छः इंच।
ये हमारा पीछे का और ये आगे का, ये छोटा बड़ा हो रहा है, इसको बराबर कर लें। अब देखिए यहाँ पे हमें आधा इंच कटिंग करना है आरूमल का। तो यहाँ पे गले का अच्छे से गोलाई में कटिंग करेंगे हम। यहाँ पे आरूमल काटना बहुत ज़रूरी है क्योंकि झोल आती है ना तो यहीं से आती है। अब यहाँ पे हम टक्स का निशान लगाएंगे। तो टक्स का निशान हम यहाँ पे 10 इंच पे लगा लेंगे। अब जो हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो 9.25 इंच है, तो हम यहाँ पे फिटिंग का निशान लगाएंगे। इसके बाद 9.25 इंच का हम आधा करेंगे इस तरीके से, तो यहाँ पे हमारी बीच की प्लेट आ जाएगी। अब देखिए किसी ने पूछा इसकी लंबाई कितनी रखनी है प्लेट की, तो देखिए वो आप जितनी आपकी ब्लाउज की लंबाई है उसी के हिसाब से रखनी है, लेकिन आपने जो टक्स का निशान लगाया है उससे आपको 2 इंच नीचे ही रखना है, इस बात का ध्यान रखें। अगर आपका जो ब्लाउज है लंबाई में वो मान के चलिए 14 इंच है यहाँ तक है, और आपने टक्स का निशान लगाया है यहाँ पे 10 इंच पे, तो यहाँ पे देखिए 2 इंच दूर रखना है आपको। यहाँ से आपको ये ध्यान रखना है, टक्स से 2 इंच दूरी रखनी है जो प्लेट है। अब दो इंच, 2 इंच की दूरी हम यहाँ पे भी रखेंगे और 2 इंच की दूरी यहाँ पे। एक प्लेट का निशान हमारा यहाँ पे आ जाएगा। तो देखिए हमारे चारों टक्स का निशान लग गया है। अब इसको हमें दूसरी साइड निशान लगाना है, वो कैसे लगाएंगे देखिए ऐसे करना है हमें दूसरी साइड। अब देखिए दूसरी साइड भी निशान लग गया है ऐसे। अब ये हमारा हो गया आगे का पल्ला तैयार। अब हमें बाजू की कटिंग करनी है। अब देखिए यहाँ पे हमारी जो चौड़ाई है वो 17 इंच है कपड़े की। कपड़े को हमें ऐसे डबल करके रखना है और बाजू का यहाँ पे तुरपाई करेंगे ना तो 2 इंच लेंगे। अब हमें यहाँ पे लंबाई लेनी है, तो हमारी जो बाजू की लंबाई है वो है 11 इंच, तो हम यहाँ पे 11 इंच पे निशान लगा देंगे। अब यहाँ पे लेंगे हम 3 इंच। इसको देखिए हमें ऐसे कम करते हुए लेके जाना।
आधा इंच यहाँ पे काट लेंगे। अब देखिए बाजू हो गई हमारे। तो देखिए कुछ लोग यहाँ पे आगे की साइड यहाँ पे आधा इंच कटिंग करते हैं, तो मैं यहाँ पे कटिंग नहीं करती हूँ, क्योंकि आप लोग अगर इस कटिंग को पीछे की साइड जोड़ देंगे तो ब्लाउज पूरा खराब हो जाएगा, खिंचा खिंचा सा हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो मैंने आरुमल का कटिंग किया है ना यहाँ पे आधा इंच, तो वो मैं इसलिए ही करती हूँ कि अगर हम बाजू की कटिंग नहीं करेंगे तो भी ये बराबर आएगा, झोल नहीं आएगी। तो ये हमारा आगे का है और ये बाजू है और ये हमारा पीछे का, ये हमारा पीछे का है। तो देखिए अगर आप पे स्टिचिंग नहीं आती है तो प्लीज़ आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख लें। अभी मैंने 4 Tucks Blouse की कटिंग और स्टिचिंग दोनों बराबर बताई है। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को शेयर करें, हमें सपोर्ट करें और जो भी नए लोग हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।